1999 का विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा एक महत्वपूर्ण कानून है जो भारत में विदेशी मुद्रा लेन देन को नियंत्रित और विनियमित करता है। इसके प्राथमिक लक्ष्य हैं बाहरी व्यापार और भुगतान को सुविधाजनक बनाना। फेमा आयात, निर्यात और अन्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार गतिविधियों से संबंधित सुचारू विदेशी मुद्रा लेन देन के लिए एक रूपरेखा स्थापित करता है। विदेशी मुद्रा बाजार के व्यवस्थित विकास और रखरखाव को बढ़ावा देना। अधिनियम का उद्देश्य विदेशी मुद्रा और निवेश के प्रवाह को विनियमित करके भारत में एक स्थिर और कुशल विदेशी मुद्रा बाजार बनाना है। भारत के विदेशी मुद्रा भंडार का प्रबंधन करें। फेमा आर्थिक स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक (RBI) को भारत के विदेशी मुद्रा भंडार को नियंत्रित और प्रबंधित करने का अधिकार देता है। फेमा की कुछ प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार हैं। विदेशी मुद्रा लेन देन का विनियमन। विदेशी मुद्रा, विदेशी प्रतिभूतियों और भारत के बाहर अचल संपत्ति से जुड़े सभी लेन देन को फेमा नियमों का पालन करना होगा। डीलरों का प्राधिकरण। केवल RBI द्वारा अनुमोदित अधिकृत व्यक्ति ही विदेशी मुद्रा में लेन देन कर सकते हैं। यह बाजार में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करता है। चालू और पूंजी खाता लेन देन। फेमा चालू खाता लेन देन व्यापार और सेवाओं से संबंधित और पूंजी खाता लेन देन निवेश से संबंधित के बीच अंतर करता है। जबकि चालू खाता लेन देन आमतौर पर उदारीकृत होते हैं, पूंजी खाता लेन देन RBI द्वारा प्रतिबंधों के अधीन हो सकते हैं। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई। फेमा भारत में एफडीआई प्रवाह के लिए रूपरेखा तैयार करता है, निवेश पैटर्न, मुनाफे के प्रत्यावर्तन और निकास विकल्पों के लिए दिशा निर्देश स्थापित करता है। विदेशी संस्थागत निवेश एफआईआई। अधिनियम भारतीय शेयर बाजार में एफआईआई द्वारा निवेश को भी नियंत्रित करता है, पात्रता मानदंड, निवेश सीमा और रिपोर्टिंग आवश्यकताओं को निर्दिष्ट करता है। प्रवर्तन। फेमा RBI को उसके प्रावधानों के उल्लंघन की जांच करने और दंडित करने का अधिकार देता है।